हैं दोस्तों आरे प्रइंग लासनाइं फिजिक्समें चेटर 5 में हम पढ़ रहे थे सांड के बारे में तो सांड के बारे में हमने पढ़ चुक आता और अब हम देखता है सांड ट्रेवल इन फॉर्म वेव के रूप में सांड हमारा कैसे ट्रेवल करता है ठीक अब देखिये a wave is a vibratory disturbance in a medium which carries energy from one point to another without there being a direct contact between two points इसका मतलब समझीये travel in the form of wave तो वेव के बारे हम पहले जाने थे हैं कि wave होता क्या